हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आपको जो इस इमेज में क्रैक्स दिखाए जा रहे हैं, ये क्रैक्स कब आते हैं? जनरली जब आप अपने Slab की Casting कर देते हैं, उसके अगले ही दिन अगर आप Slab पर जाते हैं, छत पर जो जाते हैं, तो आपको ये क्रैक्स दिख जाते हैं। यानी छत ढलाई के 24 घंटे के बाद ही इस तरीके के क्रैक्स छत पर क्यों दिखते हैं, उनकी क्या रीजंस हैं, किस वजह से ये क्रैक्स आते हैं, क्या मिस्टेक करी जाती है जिसकी वजह से क्रैक्स आते हैं। और कुछ क्रैक्स जो है हमारे 14 दिन के बाद दिखते हैं, यानी कि एक हफ्ते 10 दिन के बाद से ज्यादा दिखने लगते हैं। तो इस तरीके के क्रैक्स क्या होते हैं, इनसे क्या नुकसान हो सकता है, क्या इससे हमारे छत का जो Slab का जो लाइफ है, जो स्ट्रेंथ है, वो क्या कम हो जाती है, ये जितने भी क्रैक होते हैं Slab पर ये क्यों होते हैं, इनको कैसे आप समझ सकते हैं, आज के इस video में हम यही देखेंगे। आज के इस video में हम देखेंगे कि Slab की ढलाई के वक्त ऐसी क्या गलती करी जाती है, या फिर Slab ढलाई होने के बाद क्या गलती ऐसी करी जाती है जिसकी वजह से इस तरीके के क्रैक्स आपको देखने को मिलते हैं। तो दोस्तों, जो भी आपको Slab पर क्रैक्स देखने को मिलते हैं उनको जनरली दो कैटेगरी में डिवाइड किया जाता है। हम आपको एंड में बता देंगे कि ये जो क्रैक्स है ये किस तरीके का क्रैक्स है और इसको रिपेयर कैसे करना है। लेकिन पहले ये समझते हैं कि क्रैक्स होते क्या हैं और किस वजह से क्रैक्स आते हैं। तो जो ये क्रैक्स हैं जनरली दो तरह के होते हैं। एक क्रैक्स हमारा होता है Shrinkage Crack, यानी हाइड्रेशन प्रोसेस होते समय जो हमारे Shrinkage होते हैं उस समय क्रैक्स आते हैं। दूसरा होता है शटरिंग सेटलमेंट क्रैक। तो पहले हम Shrinkage Crack को समझते हैं कि ये किस तरीके का क्रैक्स है और क्यों आता है। हम सब जानते हैं कि जो हम concrete बनाते हैं उसमें हम सीमेंट का यूज करते हैं, और सीमेंट को अपने स्ट्रेंथ को गेन करने के लिए, अपने केमिकल कंपोजिशन को स्टार्ट करने के लिए उसको वाटर की जरूरत होती है। तो जब हम concrete में, जब हम concrete बनाते हैं और उसमें पानी डाल देते हैं तो 30 मिनट के बाद ही सीमेंट अपना काम स्टार्ट कर देता है। सेटिंग होने का काम, स्ट्रेंथ गेन करने का काम जो हमारा सीमेंट है वो स्टार्ट कर देता है। अब होता यह है कि जब हम छत की ढलाई करते हैं और जब कंक्रीटिंग करते हैं तो हम बिल्कुल टेम्परेचर का ध्यान नहीं रखते हैं। इसमें इस तरीके के क्रैक्स आने में, Shrinkage क्रैक्स आने में टेम्परेचर का बहुत बड़ा रोल है। आप समझिए कि जो भी हमारा concrete है, concrete प्रोसेस करने के लिए, कंक्रीटिंग प्रोसेस करने के लिए आपको टेम्परेचर मिनिमम 10 डिग्री सेल्सियस, यानी 10 डिग्री सेल्सियस से कम नहीं चाहिए, और 30 से 32 डिग्री सेल्सियस से ज्यादा, 35 डिग्री सेल्सियस से ज्यादा नहीं होना चाहिए।
लेकिन जब आप स्लैब की Casting करते हैं तो आप इतना बिजी होते हैं कि कभी आप इन सारी चीजों को नोटिस नहीं करते हैं। construction में अवेयरनेस नहीं है, जिनकी वजह से लोग इन सारी चीजों को बहुत कम जानते हैं। और आज अभी के टाइम में Shrinkage क्रैक्स बहुत ज्यादा देखने को मिल रहे हैं। हर दूसरे तीसरे साइट पर देखा जाता है कि स्लैब में Shrinkage क्रैक्स तो आ गए हैं। तो ये जो हमारे क्रैक्स होते हैं ये जनरली एक एम एम आधा एम एम के होते हैं, हाफ एम एम या एक एम एम के डेढ़ एम एम तक ये Shrinkage क्रैक्स जाते हैं। ये क्यों होते हैं? आप जो कंक्रीटिंग ये 30 मिनट के बाद जो हमारा concrete है वो सूखता है, यानी उसमें हाइड्रेशन प्रोसेस होता है। अगर किसी सीमेंट में हाइड्रेशन प्रोसेस ना हो तो वो अपने स्ट्रेंथ को अचीव ही नहीं कर सकता। यानी कि सिम, आपके सीमेंट, आपके concrete को, आपके छत को मजबूत होने के लिए सीमेंट को हाइड्रेशन प्रोसेस करना पड़ेगा। लेकिन अगर आप 10 डिग्री से कम रखेंगे टेम्परेचर अगर वहां पर है तो आपका हाइड्रेशन प्रोसेस स्लो होगा, जिसकी वजह से उसको स्ट्रेंथ गेन करने में बहुत सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। क्योंकि जब उसको सनलाइट नहीं मिलेगा, हीट नहीं मिलेगा, तो वो हाइड्रेशन प्रोसेस नहीं होगा, सीमेंट से पानी सूखेगा नहीं, तो वो अपना स्ट्रेंथ को अचीव, अचीव नहीं करेगा। तो वहां तो ढेर सारी प्रॉब्लम्स आती हैं। लेकिन अगर टेम्परेचर 35 डिग्री से ज्यादा है और वहां पर आप कंक्रीटिंग कर रहे हैं, तो आप एक तरफ से कंक्रीटिंग करते जाते हैं और सनलाइट ज्यादा होने की वजह से जिस मॉइस्चर को 24 घंटे में खत्म होना चाहिए वो विद इन हावर्स में खत्म हो जाता है, घंटे भर के अंदर खत्म होने लगता है। क्योंकि टेम्परेचर बहुत ज्यादा है तो concrete में हाइड्रेशन प्रोसेस बहुत जल्दी स्टार्ट हो जाता है, पानी सूखने लगता है। और जब concrete का पानी सूखने लगता है तो ये हाइड्रेशन प्रोसेस होता है जब तो, और हाइड्रेशन प्रोसेस हो रहा है, पानी की कमी हो गई, मॉइस्चर खत्म होता है, तो इस तरीके के Shrinkage क्रैक आपको स्लैब पर देखने को मिलते हैं। अभी ये जो आपको क्रैक्स दिखाया जा रहा है ये बहुत जूम करके दिखाया जा रहा है। आपको क्रैक्स यहां पर 2 एम एम के अराउंड, डेढ़ एम एम के अराउंड दिख रहे हैं। तो ये जो क्रैक्स हैं ये Shrinkage क्रैक्स हैं, और इस तरीके के क्रैक्स को हम स्पाइडर क्रैक्स भी बोलते हैं, बिल्कुल मकड़ी के जाल की तरह फैले होते हैं ये। इससे आपको बहुत ज्यादा नुकसान नहीं होगा क्योंकि ये क्रैक्स बहुत डीप नहीं होते हैं, पर हाँ ये गलत तरीका है। अब आप Shrinkage क्रैक से कैसे बच सकते हैं? जब आप कंक्रीटिंग करें तो अपने यहाँ का टेम्परेचर नॉर्मल हो तभी करें, बहुत ज्यादा टेम्परेचर में आपको नहीं करना है। पर आप ऐसे लोकेशन पे रहते हैं जहां पर टेम्परेचर हमेशा ऐसा ही रहता है, तो आप एक तरफ से कंक्रीटिंग करें, दूसरी तरफ से उसको कवर करते हुए जाएं। पॉलीथीन की कवर रखें, आप उससे प्रॉपर तरीके से अपने concrete को कवर करते जाएं। ये एक तरीका आप अप्लाई कर सकते हैं। शेड बना देंगे तो आप काफी अच्छी तरीके से आप उसको कवर कर देंगे। बेसिकली कि आप concrete को कवर करिए, सनलाइट से बचाइए।
दूसरा कि जब अगर इतने टेम्परेचर में आप कर रहे हैं तो पहले तो अवॉइड करें, अगर आप कर रहे हैं तो तीस, तीस, पैंतीस डिग्री से ज्यादा है तो आप कवर करें। और अगले दिन, अगले दिन आपको करना यह है कि आपको बॉन्डिंग मेथड अप्लाई करना है Curing के लिए, क्योंकि आपने स्लैब की Casting कर दी तो आपको Curing की तो जरूरत पड़ेगी, उसको नमी तो देनी है। तो अगर आपके वहां टेम्परेचर ज्यादा है और आप सुबह शाम सिर्फ पानी मारकर चले जाएंगे पाइप से, तो जो हमारा concrete की थिकनेस है जो स्लैब की, वो पांच इंच हमने रखी है, तो उसको पूरा मॉइस्चर तो नहीं मिल रहा है। तो उसके लिए सही तरीका क्या है, आप बॉन्डिंग मेथड अप्लाई करें। बॉन्डिंग, बॉन्डिंग मेथड ये है, आप मोटार बनाइए one is to ten ratio का, एक बैग सीमेंट यूज करिए, टेन बैग आप सीमेंट, सैंड यूज करिए। आप इसका मसाला मोटार बनाइए और आपका जो स्लैब है उसको छोटे-छोटे हिस्सों में डिवाइड करिए, क्यारी बनाइए। क्यारी एक से दो एम एम तक उठी होनी चाहिए, सॉरी एक से दो इंच तक उठी होनी चाहिए, और उसमें आप फिर पानी पूरा भर दें। इससे क्या होगा कि उसमें पानी भरा रहेगा तो प्रॉपर उसको Curing मिलती रहेगी। ऐसा नहीं है कि आपको पहले दिन आपने पानी भर दिया तो अब आपको बिल्कुल निश्चिंत हो जाना है, नहीं, आपको दो रोज, तीन रोज, चार रोज के बाद पानी को छू करके देखना है कि वो ज्यादा हीट तो नहीं है। अगर पानी बहुत ही ज्यादा हीट है तो आप पानी को चेंज कर दें, पानी कम हीट है तो उसमें जो है नया पानी ऐड करें, उससे पानी का टेम्परेचर डाउन होगा, स्लैब को प्रॉपर मॉइस्चर मिलता रहेगा। तो ये तरीका आपको फॉलो करना है और फॉलो करना है आपको दस से चौदह दिन तक प्रॉपर Curing देनी है, ये आपको करना ही चाहिए। तो पहला तो जो Shrinkage Crack मैंने आपको बता दिया, दूसरा है शटरिंग सेटलमेंट क्रैक। ये क्यों आते हैं? ये ज्यादातर कॉन्ट्रैक्टर और मिस्त्री के लापरवाही से आते हैं। आप सब जानते हैं कि जब आप शटरिंग कर रहे हैं तो शटरिंग के ऊपर आपकी स्लैब डलनी है, तो जो स्लैब में आप concrete यूज कर रहे हैं, स्टील यूज कर रहे हैं, उसका खुद का सेल्फ डेड लोड है। उसके बाद जो हमारे शटरिंग के ऊपर जो है मैन पावर है वो दौड़ेगा, चलेगा, अपना काम करेगा, वाइब्रेटर चलेगा, कंक्रीटिंग मशीन जो रहती है उसका जो पोल होता है वो चलेगा, ट्रॉली चलती है छोटी छोटी जिसपे concrete को एक जगह से दूसरे जगह तक ले जाया जाता है, तो उस पर पूरा जो है लोड आता है हमारे शटरिंग पे। तो जब आप शटरिंग करें तो शटरिंग के नीचे जो आप स्टेजिंग करते हैं, जो आप सपोर्ट लगाते हैं, बल्ली यूज करते हैं, तो उसको प्रॉपर तरीके से खड़ा करें। शटरिंग सेटलमेंट क्रैक आपको नाम से ही पता चल रहा है कि जब शटरिंग आपकी सेटल होती है, यानी कि आपकी शटरिंग थोड़ी बहुत लूज है, concrete का लोड आया, शटरिंग दब गई, तो आपकी क्रैक आते हैं, तो वो क्रैक बड़े होते हैं, वो दो एम एम, तीन एम एम, चार एम एम तक क्रैक्स होते हैं और वो बहुत डीप क्रैक्स होते हैं।
वो आपके Slab को बहुत नुकसान पहुंचाते हैं। तो इसका सिंपल तरीका है कि आप प्रॉपर तरीके से शटरिंग करें, शटरिंग का ख्याल करें, शटरिंग अच्छी तरीके से होनी चाहिए, उसकी स्टेजिंग अच्छे से होनी चाहिए। Slab Casting से पहले आपको आप खुद उसको अच्छी तरीके से सर्वे करें, इंजीनियर्स हायर करें, इंजीनियर्स अपने तरीके से सारी चीजों को देखेगा। अब इन दोनों को रिपेयर करने का तरीका यह है कि मार्केट में बहुत सारे क्रैक फिलर आते हैं, आप क्रैक फिलर का यूज कर सकते हैं। मैंने उसके लिए एक सेपरेट video बना रखा है, आप हमारे चैनल पर जा सकते हैं, video को सर्च कर सकते हैं और इस video को पूरा देख सकते हैं। video का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूँगा, आप वहाँ से भी जाकर के इस video को पूरा देख सकते हैं। तीसरा जो प्रॉब्लम है वो मुझे समझ में आता है कि इस तरह के क्रैक्स क्यों आते हैं। सपोज करिए कि आप शटरिंग कर रहे हैं, आपने शटरिंग कर दी, Slab की Casting आप कर रहे हैं और आप जो concrete ऊपर डाल रहे हैं वो नीचे की तरफ से बहता हुआ जा रहा है, यानी कि आपके शटरिंग में पतले पतले अगर बारीक बारीक अगर उसमें छेद है, डिस्टेंस है, तो आपके concrete में जो, जो सीमेंट है वो स्लरी के रूप में यानी पानी में घुला हुआ है, और अगर वो पानी बहता रह गया, concrete का पानी पूरा बह गया, तो सिर्फ आपका रोड़ी बजरी ही बचेगा, फिर उसमें सीमेंट नहीं बचेगा, तो भी ये क्रैक्स देखने को मिलते हैं। तो उसका तरीका यह है, ज्यादातर ये गलती कब होती है कि जब आप एमएस प्लेट या फिर प्लाईवुड यूज करते हैं शटरिंग के लिए, तो जब दो प्लाई आप रखेंगे तो उनके बीच में डिस्टेंस गैप रह जाता है, जिससे ये प्रॉब्लम देखने को मिलती है। तो उसका सोल्यूशन आपको क्या करना है कि जब आप शटरिंग करें तो दो प्लाई जहाँ पर आपने ज्वाइंट करी वहाँ पर आप टेपिंग कर दें, तो आपकी ये भी प्रॉब्लम खत्म हो जाएगी। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको ऐसा करना चाहिए, तब जाकर के आपको इन सारी प्रॉब्लम से आप बच सकते हैं। दोस्तों मैंने पूरी कोशिश करी इसको आसान लैंग्वेज में आपको समझाने की, फिर भी अगर कुछ शिकायत रह गई हो तो आप कमेंट बॉक्स में हमको बोल सकते हैं, हम पूरी कोशिश करेंगे किसी और video में अच्छे से समझाने की, या फिर कुछ और आपको डाउट है तो आप भी उसको कमेंट बॉक्स में हमसे पूछ सकते हैं। दोस्तों video पसंद आया तो प्लीज video को like कर दें, और अगर चैनल पर नए हैं construction से रिलेटेड ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस इन फ्यूचर देखना चाहते हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर प्रेस कर दें। Thank you.